क्वेश्चन में क्या बोलता है, आइए देखते हैं कि well of radius 2 metre is dug 16.8 metre deep. 2 metre है उसका रेडियस और 16.8 मीटर क्या है उसका गहराई है। वहां से जो मिट्टी निकलेगा उस मिट्टी को वही कुआं के चारों तरफ फैला दिया गया है। तो जब मिट्टी को आप कुआं के चारों तरफ फैलाएंगे तो उसका कुछ हाइट है इंक्रीज होगा, ठीक। तो जितना वॉल्यूम निकाला है उतना ही वॉल्यूम हम बाहर फैलाएंगे। क्वेश्चन में क्या बोलता है देखिए, जो हाइट इंक्रीज हुआ है ना वो है 48 सेंटीमीटर। तो हमें बताना है कि जो एम्बैंकमेंट है उसका विड्थ क्या होगा। तो देख लेते हैं कितना मिट्टी निकला है, पाई 2 का स्क्वायर इंटू 16.8 इतना निकला है, इक्वल टू पाई। जब आप फैलाओगे ना तो आपको एक रिंग टाइप का स्ट्रक्चर दिखेगा जिसमें अंदर का जो रेडियस है वो कुआं का रेडियस 2 के बराबर होगा और बीच में ये जो है विड्थ ऑफ एम्बैंकमेंट है उसका नाम रख सकते हैं आप डी। तो मान लेते हैं पूरा का पूरा जो रेडियस है बाहर वाला वो आर है, कैपिटल आर, तो आर स्क्वायर, इसमें से अंदर का जो रेडियस का स्क्वायर है 2 का स्क्वायर है, माइनस करना पड़ेगा। और वॉल्यूम निकालने के लिए तो बेस एरिया ऑफ बेस हो गया, इसको हाइट से मल्टीप्लाई करने का पड़ेगा जो कि forty eight by forty eight by कितना आ जाएगा 100, क्योंकि 48 सेंटीमीटर में था। तो पाई से पाई कैंसिल हो गया, 4 से देखा जाए तो ये 12 बार में कैंसिल हो जाएगा, और 12 से देखा जाए तो कितनी बार में कैंसिल हो जाएगा, 12 1 फिर 4, 1.4 टाइम्स में कैंसिल हो गया। तो अपने पास बचा है कि आर स्क्वायर माइनस फोर का जो वैल्यू है ना वो 100 हो गया, 100 नहीं 140 हो गया ना। सो कैपिटल आर स्क्वायर कितना हो गया 144। तो अगर हम यहाँ से स्क्वायर रूट निकालने जाएं तो कैपिटल आर का वैल्यू हो जाएगा 12। हमें चाहिए विड्थ, तो डी का वैल्यू कितना आ गया 12 माइनस टू मतलब कि 10 मीटर। सो 10 मीटर का जो है वो एम्बैंकमेंट का क्या होगा विड्थ। सही आंसर क्या होगा ऑप्शन नंबर 2। उम्मीद है ये चीज़ें आपको समझ में आ। तो अगर ये वीडियो ने किसी भी तरह से आपको मदद पहुंचाई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पे सारे बेस्ट PYQ का Solution मिलेगा आपको डिटेल में। और अगर हम यहाँ पे कोई कॉन्सेप्ट डिस्कस करते हैं तो उठाएंगे बेसिक से लेके जाएंगे टॉप तक। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए Solution के साथ और एक नए कॉन्सेप्ट के साथ।